Hello Friends, Welcome to Xmart Creator आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इंग्लिस कीबोर्ड से हिंदी में टाइपिंग कैसे कर सकते हैं तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरे मुवाइल में अभी इंग्लिस कीबोर्ड है तो अगर मैं यहाँ पर टाइपिंग करता हूँ तो यहाँ पर सिंपली इंग्लिस में ही टाइपिंग हो रहा है यह हिंदी में टाइपिंग नहीं हो रहा है तो अगर आपको भी सिखना है कि आप इंग्लिस कीबोर्ड से हिंदी में टाइपिंग कैसे कीजिएगा तो आप इस वीडियो को देखते रहे तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहां से बैक आना है बैक आने के बाद आपको अपने मुवाइल में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा प्ले स्टोर के ओपन होने के बाद आपको उपर में सर्च पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर Gboard लिखकर सर्च कर लेना है उसके बाद आपको इस application को डाउनलोड कर लेना है अगर आपके mobile में पॉले से डाउनलोड होगा तो आपको यहाँ पर open या update का option है जो simply so होगा तो यह सारे mobile में पॉले से अगर डाउनलोड रहता है अगर आपके mobile में download नहीं हो तो आपको इसे download कर लेना है उसके बाद आपको यहां से back आना है और अपने mobile के setting को open कर लेना होगा आपको उपर में search वाले option पर एक click करना है और आपको यहां पर language and input है जो type करना है तो जैसे आप language लिखेगा आपको language and input का option मिलेगा तो आपको इस पर एक click करना है click करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है जहां पर आपको default input method दिखेगा तो आपको इस पर एक click करना है और आपको keyboard को select कर लेना है इसके बाद आपको फिर से नीचे की तरफ आना है और keyboard पर एक click करना है आपको इस पर एक्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस है जो देखने को मिलता है तो आपको क्या करना है add keyboard पर एक्लिक करना है और इसके बाद आपको उपर में एक option देखने को मिलेगा हिंदी और bracket में इंडिया तो आपको इसे select कर लेना है तो select करने के बाद आपको यहाँ पर tick पर एक्लिक करना है और done पर save कर देना है इसके बाद आपको यहाँ से back आ जाना है और आप जहाँ पर भी English कीबोर्ट से हिंदी में typing करना चाहते थे आपको इसे open कर लेना होगा तो keyword के open होने के बाद आपको यहाँ पर space bar या जो English सो हो रहा होगा तो आपको इसे press करकर रखना है जैसे आप उसे press करकर रखते हैं तो आपको नीचे में Hindi का option मिलेगा तो आपको इस पर select कर देना है और इसके बाद आप जो भी English में typing कीजिएगा वो आपको हिंदी में यहाँ पर typing है जो हो जाएगा तो इस तरह से आप बहुती आसानी से किसी भी English keyword से हिंदी में typing है जो कर सकते हैं तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो मारे वीडियो को लाइक किजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा